हेलो फ्रेंग्स वेल्कम स्टू खुबसूरत वर्ड आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप अपने चेहरे से चेचक की निशानों को हटा सकती है चिकन पॉंक्स दो तरके होते हैं चोटे और बड़े इस रोग में शरीर पर लाल रंग के दाने निकल जाते हैं जो कि ठीक तो हो जाते हैं लेकिन जाते जाते चेहरे पर और हमारे शरीर पर निशान छोड़ जाते हैं जिससे हमारे चेहरे पर गड़े हो जाते हैं इसका सबस कुछ ऐसे बहतरीं घरेलू पाई लेगर आई हूं जिनकी मदद से आप भड़ी ही आसानी से कुछ ही हफ्तों में अपने चेचक के निशान को हटा सकती हैं। लिए छोड़ दे उसके बाद फिर फानी से धूले लहसन का इस्तमाल इसके लिए लहसन की कलियां को पीस करके इसका रस निकाल ले इस रस को दिन में दो से तीन बार अपने फेस पर लगाए। आपको ऐसा रोज करना है यहां आपको कम से कम महिने तक करना है धीरे धीरे आप निम्बू की रस में टमाटर की को पीसे फेस पर सकते हुआ। मिला करके चेहरे पर अपलाए करें यह भी काफी अच्छा तरीका है चेहरे से चेचक के दागों को हटाने के लिए बेकिंग सोडा की मदद से बेकिंग सोडा चेचक के दाग को हटाने के लिए काफी फादे मंद है थोड़ा सा पानी में बेकिंग सोलना मिला कर स्क्रबर की तरह अपने चेहरे पर इस्तिमाल करें या दाग वा निशान कम करने के लिए बहुत ज़्यादा फादे मन नीम की पतियों को पीस करके इसका लेब बना करके हर रोज सोने से पहले अपने चेहरे पर लगाए सुबा इससे धुल ले इसका इस्तिमाल करने से भी आपके चेहरे से चेचक के निशान हटने लगेंगे यह सारे ही उपचार आपको कई हफ़तों तक ट्राय करने होंगे तब ही आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा क्योंकि चेचक के निशान चेहरे पर दाग छोड़ जाते हैं जिने हटने में थोड़ा सा वक्त लगता है ऐसा कहते हैं कि नारियल का तेल भी चेचक के निशान को काफी हद तक कम कर सकता है आप उसकी मदद से भी अपने चेहरे से चेचक के निशान को हटा सकती है चेचक के दाग को हटा सकती हैं इसके लिए निम्बू को चेचक के दाग पर रगड़े और आदे घंटे के बाद इसे धुल ले इसका इस्तमाल करने से अपके चेहरे में खिचाव आएगा जिससे धीरे धीरे आपकी तचा साफ दिखने लगेगी तो या रही कुछ होम रेमे साइट खुबसरत वर्ल्ड पर विजिट करें जहांबर आपको ऐसे ही बहुत सारी जानकारियां पढ़ने को मिल जाएंगी